आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi friends, तो यहाँ क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, यहाँ क्वेश्चन में आपका दिया हुआ है which of the following statement is are correct. ठीक है, तो यहाँ पे आप समझिएगा इस चीज़ को ध्यान से। यहाँ देखिए, पहला आपका क्या दिया हुआ है, in neutralisation reaction heat is always given out. ठीक है, देखिए पहला हम बता रहे हैं neutralisation reaction में आपका क्या होता है, एसिड बेस आपस में रिएक्ट करके सॉल्ट एंड वाटर बनाते हैं। ठीक है, यहाँ समझिएगा क्या बनाते हैं, सॉल्ट प्लस वाटर बनाते हैं और साथ में क्या होता है, इसमें हीट आपका रिलीज होता है। ठीक है, हीट रिलीज होता है मतलब एक्सोथर्मिक reaction है, एक्सोथर्मिक reaction है। तो पहला जो स्टेटमेंट दिया गया है वो बिल्कुल correct है। ठीक है, पहला जो स्टेटमेंट है वो आपका correct हो गया। ठीक है, नेक्स्ट अगला देखिए क्या है, phenolphthalein remains colourless in a window cleaner solution. ठीक है, यहाँ समझिएगा, देखिए विंडो, विंडो क्लीनर सॉल्यूशन जो होता है उसका नेचर कैसा होता है, basic नेचर होता है। इसका नेचर अगर बात करिएगा, इसका नेचर आपका basic होता है एंड basic नेचर में Phenolphthalein का कलर आपका किस में चेंज हो जाता है, पिंक में चेंज हो जाता है। ठीक है, यहाँ लिखेंगे Phenolphthalein, यहाँ देखिए फेथलिन, ठीक है, Phenolphthalein का कलर आपका किस में चेंज हो जाता है, पिंक में। ठीक है, यहाँ देखिए, तो यहाँ पे colourless लिखा हुआ है तो ये तो गलत हो गया, सेकंड स्टेटमेंट जो दिया गया है गलत है। अगला क्या है, tooth decay is caused by the presence of calcium salt, गलत। यहाँ समझिएगा, थर्ड बता रहे हैं, यहाँ देखिए टूथ डिके, ठीक है, टूथ डिके जो होता है ये आपका कॉज्ड होता है, किसके कारण होता है टूथ डिके, तो प्रेजेंस ऑफ एसिड के कारण, प्रेजेंस ऑफ क्या हो जाएगा, एसिड्स के कारण होता है टूथ डिके। ठीक है, यहाँ समझिए, तो ये भी ऑप्शन आपका गलत हो गया, थर्ड स्टेटमेंट जो दिया गया है गलत। अगला क्या है, to dilute an acid we should always add water to the acid, गलत, ये भी गलत हो गया। देखिए अगर आप ऐड करिएगा वाटर, वाटर किसमें, एसिड में, टू द एसिड, तो क्या होगा, एसिड बर्न होने का चांसेस हाई है, एसिड बर्न, एसिड बर्न होने का चांसेस हाई है। ठीक है, तो इस चीज को अवॉइड करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग क्या करते हैं आपका कि वाटर में एसिड को ऐड करते हैं, ना कि एसिड में वाटर को ऐड करते हैं। ठीक है, यहाँ लिखेंगे हम लोग क्या करते हैं, add, add acid to वाटर, ठीक है। अगर हम वाटर को एसिड में ऐड करेंगे तो ये आपका इसमें हाईली एक्सोथर्मिक होता है, large amount of heat release होता है, तो एसिड बर्न होने का चांसेस है। तो इसलिए अवॉइड करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, ऐड करते हैं एसिड को पानी में, ठीक है। तो ये जो स्टेटमेंट दिया गया है वो बिल्कुल इनकरेक्ट है, ठीक है। फोर्थ आपका गलत हो गया। तो आपका correct कौन सा है, सिर्फ पहला स्टेटमेंट आपका correct है। तो पहला स्टेटमेंट आपका कहाँ होगा, ये गलत, ये भी गलत, थर्ड ऑप्शन correct हो गया। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन थर्ड।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।